नमस्कार दोस्तों, thailand में गुरुवार को एक एक्स पुलिस ऑफिसर ने चाइल्ड केयर सेंटर में अंधाधुंध फायरिंग कर दी। इस घटना में 24 बच्चों के समेत 36 लोगों की मौत हो गई और इसके बाद हमलावर ने अपने परिवार को भी खत्म कर दिया और फिर खुदकुशी कर ली। बाद में पता चलता है कि ये हमलावर एक पुलिस ऑफिसर था जो कि ड्रग एडिक्ट था। तो आज हम thailand की इसी घटना के बारे में बात करने वाले हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगी एकदम ऑथेंटिक जानकारी, वो भी एकदम आसान भाषा में। तो दबा दीजिए इस लाल बटन को।
Police in Thailand reporting more than 30 people have been killed in an attack at a child care center. This is the deadliest mass shooting in that country's
It's the kind of grief that makes your body buckle, where you struggle to breathe, where life just stops. These are the parents of Nong Bua Lamphu. They've come to this temple to bring their children's bodies home. It is despair everywhere you look. Rasami Sri.
Reports के मुताबिक फायरिंग नॉर्थ प्रोविंस के नांगबुआ लम्फू में हुई है। हमलावर एक एक्स पुलिस ऑफिसर पन्या खबरव था और इसे ड्रग एडिक्ट होने की वजह से नौकरी से निकाल दिया गया था। चाइल्ड केयर सेंटर में फायरिंग के बाद खमरव ने भी खुदकुशी कर ली और इससे पहले उसने अपने पत्नी और बेटे को भी मार डाला। thailand के सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के ऑफिसर मेजर जनरल जिरापो पुरीडेट के मुताबिक हमलावर खमरव हाईली एजुकेटेड और फिट था। पुलिस में अफसर बना, लेकिन चंद महीने में ही ड्रग स्मगलिंग से जुड़ गया। इंटर ऑफिस ड्रग टेस्ट में फेल होने के बाद उसे सस्पेंड कर दिया गया और इसके बाद वो फुल टाइम ड्रग स्मगलर बन गया। एक बार उसे गिरफ्तार भी किया गया था। वो केस कोर्ट में अब भी चल रहा है। माना जा रहा है कि नौकरी से निकाले जाने की वजह से ही खमरव ने फायरिंग की है। फायरिंग के दौरान ही thailand पुलिस ने यह फोटो जारी किया और इसमें पन्या खमरव को मोस्ट वांटेड बताया गया है और बाद में उसने खुदकुशी कर ली। जिस वक्त फायरिंग शुरू हुई तब वहां जिडापा बूनसोम पास में ही काम कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ऐसा लगा जैसे पटाखे चल रहे हों, लेकिन बाद में पता चला कि गन shooting हो रही है। इस हमलावर में बच्चों पर भी गोलियां चलाईं। shooting के दौरान दो साल का बच्चा और दो प्रेग्नेंट औरत भी मारी गईं। हमलावर दोपहर के वक्त चाइल्ड केयर सेंटर में दाखिल हुआ, तब वहां लंच चल रहा था। उसने स्टाफ पर गोलियां दागी और इसके बाद वह एक बंद कमरे में जबरदस्ती घुसा जहां बच्चे सो रहे थे। फायरिंग की घटना के बाद वट्टूचाई बाओथांग नाम के यूजर ने एक फोटो अपने फेसबुक पेज पर शेयर की। इसमें एक छोटा बच्चा और कुछ आसपास बैठे लोग दिखाई दे रहे हैं जिनके चेहरे ब्लर हैं। बाओथांग ने लिखा कि उनका भतीजा भी चाइल्ड केयर सेंटर में था, लेकिन वो फायरिंग से बच गया। घटना से पहले ही वह सोने चला गया था और कंबल ओढ़ लिया। वह गहरी नींद में था, इसकी वजह से उसकी आंख नहीं खुली। हमलावर ने समझा कि वो मर गया है, इस तरह से उनका भतीजा बच गया। ऐसा नहीं है कि thailand में ऐसी घटना पहली बार हुई है, बल्कि इससे पहले भी कई बार ऐसी मास किलिंग thailand में हो चुकी है। दरअसल thailand में गन कल्चर बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है। यहाँ गन रखने वालों की तादाद साउथ एशिया के बाकी स्टेट की तुलना में काफ़ी ज़्यादा है। इसके साथ ही क्राइम रेट भी काफ़ी ज़्यादा है। thailand में ये हमला ऐसे समय में हुआ जब देश में साल उन्नीस में हुए नरसंहार की बरसी मनाई जा रही थी। 6 अक्टूबर 1976 के दिन बैंकॉक की थामासेट यूनिवर्सिटी में मास किलिंग हुई थी, जिसमें 40 स्टूडेंट को मौत के घाट उतार दिया गया था। दरअसल हुआ यह कि thailand की साल 1973 में तानाशाह थानोम कित्तिकारचोन को उसकी मनमाने शासन और अपने लोगों पर अत्याचार करने के कारण उसकी गद्दी से हटा दिया गया था। लेकिन सितंबर 1976 में थानोम दोबारा thailand की सत्ता में आ गया। थानोम की वापसी के विरोध में थामासेट यूनिवर्सिटी में 5000 से ज़्यादा छात्र इकट्ठे हो गए और शाम साढ़े पाँच बजे के आसपास जब प्रदर्शन चल रहा था तभी यूनिवर्सिटी परिसर में एक बम ब्लास्ट हो जाता है और फिर गोलीबारी शुरू हो जाती है। साल उन्नीस सौ छिहत्तर में स्टूडेंट्स जान बचाने के लिए पुलिस के सामने रो रहे थे। गोलीबारी के बीच पुलिस और दक्षिणपंथी समूह से जुड़े लोग यूनिवर्सिटी कैंपस का दरवाजा तोड़कर अंदर घुस जाते हैं और फिर शुरू होता है कत्ले। कई छात्रों की मौत पुलिस की गोली से हो गई तो किसी को भीड़ ने पीट पीट कर मार डाला। अब आप खुद ही सोचिए कि इस समय इन स्टूडेंट के साथ कितनी बर्बरता हुई होगी कि महिला छात्रों के कपड़े उतरवा दिए गए और पुरुष छात्रों के भी कपड़े उतरवा कर उन्हें ज़मीन पर लेटा दिया गया था। उस दिन थामासेट यूनिवर्सिटी में इतनी बर्बरता हुई कि जिसे सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कई छात्रों को मारकर उनकी बॉडी को पेड़ पर लटका दिया गया था और फिर बॉडी के साथ भी बर्बरता की गई थी। thailand में ढाई साल पहले फरवरी 2020 में भी mass shooting की घटना हुई थी। तब 8 और 9 फरवरी को सेना के एक जवान ने गोलीबारी कर 29 लोगों को मार दिया था। mass shooting की इस घटना में अट्ठावन लोग घायल हुए थे। इस घटना को जकरापंत थोम्मा ने अंजाम दिया था। वो 8 फरवरी को कर्नल अंथारोट करासे के घर प्रॉपर्टी इशू पर चर्चा करने के लिए पहुंचा था। वहां उसने कर्नल की बंदूक छीन ली और गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। बाद में वह कर्नल की सास को भी गोली मारकर चला गया। यहाँ से थोम्मा आर्मी बेस गया और गार्ड से बंदूकें छीनकर जवानों पर फायरिंग शुरू कर दी। इसमें एक जवान की मौत हो गई और फिर यहाँ से वह सेना की गाड़ी लेकर निकल गया और वहां से गया वह शहर के मशहूर टर्मिनल 21 शॉपिंग मॉल में और वहां भी उसने फायरिंग शुरू कर दी। घटना में 29 लोगों की मौत हो गई और अट्ठावन लोग जख्मी हो गए थे। इसके बाद हमलावर वहां से फरार हो गया और करीब 18 घंटे बाद एक घटना स्थल से 60 किलोमीटर दूर पुलिस ने उसे एनकाउंटर में मार गिराया। तो आज की इस वीडियो में हमने thailand के चाइल्ड केयर सेंटर में हुई मास किलिंग के बारे में बात की है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।